नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। तो दोस्तों सीटेट शिक्षक भर्ती 2023 को लेकर आप सबके लिए इस समय की बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। सीटेट शिक्षक भर्ती के रिजल्ट को जारी करने को लेकर दोस्तों फाइनल आंसर की में कितने अंक के आपको बोनस अंक दिए जाएंगे, क्योंकि अब आपको ऑब्जेक्शन लगाने के लिए समय दिया गया है दोस्तों अठारह सितंबर तक आप इसमें ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। क्या नब्बे व बयासी से जिन छात्रों के नंबर कम है उनका सीटेट पास होगा, उसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, आपका ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि सीटेट की लेटेस्ट जानकारी आपको सबसे पहले चैनल के माध्यम से प्राप्त हो सके। तो देखिए, सीटेट को लेकर दोस्तों आंसर की आपकी देर रात को कल जारी कर दी गई है। इसके बाद इसमें आंसर की में ऑब्जेक्शन लगाने के लिए भी दोस्तों आपको समय दिया गया है, अठारह सितंबर तक ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। अब इसमें दोस्तों छात्रों के द्वारा ऑब्जेक्शन लगाए जाएंगे, जितने भी प्रश्नों पर आपत्ति है ऑब्जेक्शन उसमें लगा सकते हैं और उसकी जगह आपको बोनस अंक इस बार दिए जाएंगे। सीबीएसई बोर्ड के द्वारा सीटेट में कुछ नए बदलाव किए गए हैं, जिसमें कि बोनस अंक का भी दोस्तों इस बार प्रावधान किया गया है। यानी कि अगर कोई भी प्रश्न गलत होता है तो उसका खामियाजा छात्र को नहीं भुगतना पड़ेगा। पहले प्रश्न रीड हो जाता था, लेकिन अब आपको बोनस अंक दिया जाएगा। और इससे क्या होगा कि अगर आपके सीटेट में नब्बे व बयासी से कम नंबर आ रहे हैं तब भी आपका सीटेट दोस्तों पास हो जाएगा। तो ये निर्णय लिया गया है सीबीएसई बोर्ड के द्वारा सीटेट में फाइनल आंसर की में बोनस अंक को लेकर। इससे पहले आपको बोनस अंक नहीं दिए जाते थे, ऑनलाइन पेपर हुआ था। इससे पहले दोस्तों आपको दो से तीन बार उससे पहले ऑफलाइन होता था। इस बार भी ऑफलाइन पेपर का आयोजन किया गया है। रिजल्ट को लेकर अगर बात करें तो रिजल्ट दोस्तों आपका मात्र अट्ठाईस सितंबर को जारी हो जाएगा। आज से जो रिजल्ट है वो आपका तेरह दिन के अंदर ही रिजल्ट जारी करने की, बारह दिन के अंदर रिजल्ट आ जाएगा। सीटेट के रिजल्ट को लेकर बोर्ड जल्दी से जल्दी रिजल्ट जारी करेगा, क्योंकि बिहार शिक्षक भर्ती इसकी वजह से रुकी हुई है। जब तक सीटेट का रिजल्ट नहीं आएगा तब तक बिहार शिक्षक भर्ती का भी रिजल्ट जारी नहीं होगा। तो अट्ठाईस सितंबर को सीटेट का रिजल्ट आएगा दोस्तों। ये जो न्यूज़ है दोस्तों ऑफिशियली अपडेट है, मैंने आपको कल भी अपडेट किया था। और रिजल्ट में दोस्तों जिन छात्रों के नब्बे व बयासी से कम नंबर हैं, देखिए रिजल्ट आपका अट्ठाईस सितंबर को आएगा, लेकिन उससे पहले आपकी जो फाइनल आंसर की है वो भी तैयार होगी। फाइनल आंसर की में आपके मान लीजिए नंबर कम आ रहे हैं, क्योंकि जनरल कैटेगरी नब्बे अंक लाने होते हैं, अगर आपके नब्बे की जगह नवासी अंक हैं दोस्तों, अठासी अंक है, तब भी आपका सीटेट पास हो जाएगा। बाकी कैटेगरी को बयासी अंक लाने होते हैं, तो इसमें भी दोस्तों अगर आपके दो से तीन नंबर कम है तो इसमें भी आपका सीटेट कम नंबर पर पास कर दिया जाएगा और आपको एलिजिबल माना जाएगा। तो सितंबर के आखिर में आपका अट्ठाईस सितंबर को रिजल्ट आएगा। फाइनल आंसर की भी रिजल्ट के साथ ही जारी होगी दोस्तों। तेईस लाख विद्यार्थियों का रिजल्ट जारी होगा, क्योंकि इस बार उनतीस लाख छात्रों ने रजिस्ट्रेशन कराया था, तेईस लाख विद्यार्थियों ने सीटेट की एग्जाम दी थी। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को शेयर जरूर कर देना। जय हिंद, वंदे मातरम।